हाई गाई स्वागत हैं सभी का मेरे इस यूटूब चनल पर दोश्तों आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यूटूब के कुछ ऐसे अपडेट्स के बारे में जिसे जानकर आप लोगों को बहुत ज्यादा खुसी होने वाली है आज का अपडेट ही कुछ ऐसा है जो कि हर एक यूटूबर के लिए भरे प्सवागों के वेसे लोग जो कि लंबे वीडियो बनाते हैं लंबे ट्यूटोरियल टैप का वीडियो बनाते हैं उनके लिए और भी ज्यादा फैयदेबंद है देखो पहले क्या होता था कि यदि आप 8 minute से जादा वीडियो बनाते थे 10 minute का 20 minute का वीडियो बनाते थे तो उसमें आप क्या करते थे कि description में जो है time to time लिख देते थे जिससे कि आपका जो chapter बन जाता था आपके वीडियो का chapter बन जाता था सेम जो है अब ये काम YouTube करने वाला है आपके वीडियोज को वो खुद एनालेसिस करेगा और वहाँ पर देखेगा कि आपने कौन सा लेसन जो है आपने कौन सा चैप्टर जो है आपने कौन सी बात है जो है कितना देर तक कभर किया है उस टाइब का वो वीडियो में कट करके वो आपके description में लगा देगा ये काम खुद YouTube करने वाला है और इसमें आपको फैदा क्या होने वाले है कि यदि आप एक काम कर लेते हो सबसे पहले तो आपको ये setting on कर लेना है देखो setting कहां से on होती है ये वीडियो के end में मैं बता दूँगा आपको setting कहां से on करनी है तो सबसे पहले आपको setting on कर लेना है दूसरा जो तरीका है आपको hashtag करके आपने वीडियो में जो भी चीजे बताई है जो भी बाते उसमें कभर किये सब को hashtag करके आपको अपने description में लिख देना है hashtag लगा कर लिखोगे तो क्या होगा यदि कोई search करेगा और आपके tag से related उसका search होगा तो जो है आपका वीडियो जह है उपर में आ जाएगी आपका वीडियो जह है उसके सामने चला जाएगा क्यों चला जाएगा क्योंकि देखो हर topic पे वीडियो नहीं बना होता है एक ही वीडियो में बहुत सारे चीज़े हम लोग cover करते हैं जिससे की और कुछ लोग होते हैं जो की खास-खास कोई कोई चीज़े को search करते हैं जिससे की उनको नहीं मिलता है और उनको खोजने में दिक्कत होती है जो गैज, creators के लिए जो है ये भी बहुत ज़्यादा फैदे कर दिया है कि आपका जो वीडियो है उसमें जो भी आपने बाते cover कियें वो सब को high-tech लगा के description में लगा देना है जिससे की जो भी search करें जो भी बंदा यूटूब पर आ और search करें और आपके search से related उसका search हो तो जो है आपका वीडियो उसके सामने चला जाएगा अब उसके सामने जागा तो वीडियो देखेगा और वीडियो देखेगा तो आपको watch time भीज सब कुछ मिलेंगे आपको भी तो भी चाहिए तो इस तरीके से आपको जो है फादा होने वाली है वीडियो शुरू करने से पहले मेरा बस आपसे एक ही रिक्वेश्ट है कि यह दिए आप मेरे चानल पर नए हो तो चानल को जूर सब्सक्राइब करो और यह दिए आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाश्ट में लाइक जरू कर देना सो आज चलते हैं वीडियो की तरफ और वहाँ पर दिखाते है कि आपको कौन सा सेटिंग आउन करना है आपको यहाँ पर नीची में आप देख सकते हैं एक सेटिंग का आइकन बना होगा आपको इस सेटिंग का आइकन पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ ही इस तरह का एक पॉप-प आ जाता है अब आपको क्या करने हैं यहाँ पर अपलोड फीचर्स पर क्लिक कर देना है चलिए मैं यहाँ पर इसको क्लिक कर देता हूँ यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर देख सकते है basic info और यहाँ पर देख सकते है एक advanced setting का एक option है आपको क्या करना advanced setting पर click कर देना है और अब आपको क्या करना यहाँ पर देख सकते है allow automatic chapter when available and actual आप देख सकते हैं यहाँ पर allow automatic chapter का एक option है आपको यहाँ पर इसको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको जो है सेव पर क्लिक कर देना है अब आपको क्या करने है यहाँ पर देख सकते हैं सेव है आपको सेव पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपका सेटिंग सेव हो जाता है आप यहाँ पर description में chapter by chapter करके आ जाएगा तो guys ये video आपको कैसा लगा आप मुझे comment करके जरूर बता है और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरूर करें और यदि आप मेरे चैनल पे नए हो और इसी तरह का interesting वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को जोड़ सब्सक्राइब करें तो guys मिलते हैं next video में अभी के लिए बाइ बाइ